कि बोलने की हिमत नहीं है और कुछ बोलोंगी तो मैं रोग होंगी मुझे इतना दर इतना तकलीफ है मैं नहीं बता सकती कि मुझे कितना तकलीफ है आप लोग समझ सकते हो जो कैसे हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे तो वेल्खम बैक वार नहीं किया था आज मेरी आवाज आपको बहुत स्लो सुनाई देगी क्योंकि गाइज जो इन से तब्येद बहुत जादे खराब हैं जिस दिन फर्ष्ट नुरात्री लगा है उस दिन इस आपको अचानक से बुखार हुआ है और पता नहीं क्यों कि सर मी इतना दर्दोरह फटा जा रहा है सर बुखार हो गया है तो अभी गाइस हम लोग था तो प्रवा के आ गये था तो आज में रिपोर्ट मिल गया है गाइस रिपोर्ट यह हमारा तो थोड़ी बहुत परेशानिया आई हैं मक्षर होगारे आजकल बहुत जादा लग रहे हैं तो यह है रिपोर्ट मतलब मैं खुद नहीं समझती कि आपको क्या दिखा हैं तो बहुत सारे चेकप पेज के लिखा था था थो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स है जादा नहीं ह तो दबाई दे दिया हुआ है वो लाइए खपते दबाई खौँ सही हो जाओगे तो गाई सच में मुझे तीन दिन से इतनी खंडी लग रही थी ती ऐसे लगवत जैसे से मैं कितना तेज बीमार होने वाली है और वही होगा में साथ मैं बीमार हो गई मुझे जब लगता ह तीन दिन से मैंने कोई काम कुछ भी नहीं किया यारव इस वही खाना छाना ऑगभी थोड़ा बना लेती हूं हमत है नहीं हूती है वीटनेस बहुत जाद हो रही है तो घर की हालत देख रहे हो गाई जितनी गंदी पड़ए ही हम्मत ही नहीं हो ही कि कुछ कर लू पूजा पाट तो खेर जैसे तैसे कर देती हूं आतरानी की चौकी लगाई है तो यह सब भी करना जरूरी है यह सब तो हो जाता है बाकि और सच में कुछ करने की हिमत नहीं है बैड वगारा की हालत देख लो बहुत मतलब क्या बता हूं दो दिन से सुबह खाना ने बन पा रहा गया तो आते वक्त बारा एक बजगए एक बजगए तो खाना होना लेके आ गये थे आज तो हिमत ही नहीं हो रही है तो हस्बेंड जी ने अपना खाना पार्फल करवा के पैट करके लेके चले गए हैं और मैं मतलब मेरे लिए खाना यहां पे रख गए हैं तो जब मुझे भूट लगेगी गाईज मैं खालूंगी तो इसे मैं फ्रेज में रख देती हूं अ मैं साड़े चार मैं बालकनी में खड़ी हूं अभी तवेद में थोड़ी ठीक लग रही है तो मैंने सुझे थोड़ा से टेहल नूं लेटी लेड़े ना और भी बिमार्या पनब जाती हैं तो यहां काफी ज़्यादा सोर हो रहा है मेरी आवाज भी नहीं आएगी आपको नीचे का विव दिखाती हैं तो यह है गाइज नीचे का विव यहां पर आया है गोवी वाला जो की काफी ज़्यादा सोर मचा रहा है तो कोई भी आते जाते रस्ते में ले रहा है और आज का मौसम जो है गाइज रात में बारिस हुई थी और बादल अभी भी बहुत ज़्यादा है आपको दिख रहा होगा बहुत बादल बादल है इतना थंड़ा मौसम हो गया है कि क्या ही बताएं हवा तो आज कुछ बंद है रात में इतिते जानी तुफान आया था रात में बारिस भी हुई थी अभी भी आप देख सकते हो सड़क के किनारे किनारे सीलन है तो हमारे गली की सड़क गाईज अभी तक नहीं बनी तो मैंने सोचा थोड़ा सा बाहर जाके वीडियो बना लेती हूपर गाईज पॉसिबल ही नहीं क्योंकि इतना सूर सराबा होत और भी बनाउंगी कॉछ कोई कप्रा नहाने जाओ दूरने होता या ना डूरना होता है तो काफी ज्यादा कांव लगता है उसे डूरने में मतलब उसी में एक निकालने के चक्कर में सारे उलत जाते हैं तो यही हो रहा है मेरे साथ तब्यत कराब होने के वज़े से दो दिन से मैंने कुछ भी नहीं किया गए जाब सुबह खाना नहीं बना था हुआ है है कि इसमेर ने ज jullie हुआ है है कि बिफकर्ट हिए हिसले भी मारइया पकड़ी स 있으имся ऑट अब जाते गजाते हैं ुआ व QR डिंदानिवन二 तुक्त वतिन से तुवोड की हैं। युआं डिशी तो मैंने जानती है मुझे कोई खिल गम कोई दर्द अगर कोई एक सब्द ना पूछे हमारे वीमारियों में कि तुम कैसी हो तुम्हें क्या हुआ था कि मुझे पती नीन देवता मिले हैं जो मतलब मेरी बहुत क्यार करते हैं गाइज मैं मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि वो मुझे इतना मतलब प्यार सम्मान इज्जत चीजे देंगे कि मैं अगर इन्हें दिन राट इनकी कितनी भी वह कर दो ना तो मैं इनके इतना नहीं सर्पाऊंगी जितना यह मेरी लिए कर देता हैं तुम्हें पास को सब्द ही नहीं है इनके बारे में मैं कुछ बोलू कुछ कहूं तो सच में एक चीज के लिए तो मैं कहूंगी कि हा मेरी किसमत बहुत अच्छी है कि मुझे ऐसे हजबन मिले और बाके चीजों में नहीं कहूंगी कि मेरी किसमत अच्छी है क्योंकि मैं बह कि अगर दूनिया जीत सकती है जो नहीं रहेंगे तो नहीं जीता है तो मैं तुना ही कहना चाहती है कि बद्वान उन्हें हमेशा खुश रखना मेरे भी उमर लग जाए उन्हें कि बोलने की हमत नहीं है और कुछ बोलोंगी तो मैं रोधना तकलीफ है मैं नहीं बता सकती कि मुझे कि इतना तकलीफ है आप लोग समच सकते हैं जो चेहरा हमेशा आसता है ऑपकेले में रोता भी है किसी को दिखता नहीं है अगर पुछ नहीं को आगर लोग दो पीस दितना है तो प्लीस अवार करें को दूज तरूर में से अवैंस, अपने निक्ट्ने नहीं को शुक्राइब करेंगाएं जिन देन नेक्ट्स वीडियों में से किन दूज करूएंगाएं